हाई दोस्तों आप देख रहे हैं फल्मी बीट और मैं हूँ आपके साथ क्रतिका इंडियास बेस्ट जांसर शो से नोरा फतेही की विदाई आकरी शूट पर भावक हुई गीता कपूर और नोरा देरसल हाली में नोरा उस वक्ट चर्चा में आ गई थी जब उनसे जुड़ा एक वीडियो और तस्वीरे सोशल मीडिया पर तेजी से वारल हो रहे थे देरसल इंडियास बेस्ट जांसर के जो साथी जज टेरेंस लूइस थे उन्हों ने नोरा को बैक पोशन पर इस तरीके से टच किया कि वो विवाद से जुड़ गए और आपको बता दे कि लोगों ने टेरेंस और नोरा को जम कर ट्रोल भी किया था हाला कि बाद में नोरा और टेरेंस दोनों ने ही खुलकर एक दूसरे को सपोर्ट किया अब इसी शो से जुड़ी एक और खबर सामने आई है खबर ये है कि शो में फिर से पूर्व जज मलाइका रोडा खान के एंट्री होने वाली है और नोरा पते ही शो से जाने वाली है नोरा ने बताइज शो का आखरी एपिसोर शूट कर लिया है इस मौकेपल शो की अन्य जज-गीता कपूर ने नोरा के लिए एक प्यार भरा नोट लिखा नोट लिखते वक्त गीता काफी एमोशनल हो गई गीता कपूर ने नूरा के साथ तीन फोटोज का एक कॉलाज भी शेयर किया है जो की काफी खुबसूरत है साथ ही साथ हम आपको बताना चाहते हैं कि नूरा ने बहुत ही कम वक्त में शो के मंच पर आकर सबका दल जीत लिया वो सबकी फेवरेट बन गई और हर किसी को उनसे काफी लगाव हो गया ऐसे में अब जब मलाइका कोरोना वाइरस से रिकवर कर चुकी है तो वो फिर से इशो में बतार जज बापसी करने वाली है और इसलिए अब नूरा को इशो को अलविदा कहना होगा और यही वज़ा रही कि वो काफी भावक हो गई उनकी आखे भराई और साथ ही साथ जो जज थी एक और यानि की गीता का पूर वो भी काफी एमोशनल नजर आए बहराल आप भी हमें बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा है इस वीडियो में इतना ही